तोपिक इस टोपिक इस फाइब्रो एडिनोमा ऑफ प्रेस्ट आपको पता है इस बिनाइन ट्यूमर बिनाइन इसकी वह होते है फीचर्स बिनाइन बाइफेजिक ट्यूमर कंपोस्ट ऑफ प्रोलिफरेशन ऑफ बोथ ग्लैंडूलर एपिथीलियल एंस ट्रोमल ट्रोमल ट्रोमल यूनिट ग्लैंडूलर भी और स्ट्रोमल भी दोनों की प्रोलिफरेशन होगी फीचर्स में क्या जेगा मोस्ट कॉमन ब्रेस्ट ट्यूमर इन अडोलिसेंट्स एंड यंग वोमन मैंने मुस्ट यंग वोमन देखी हैं फाइब्रो एडिनोमा के साथ बिना और स्ट्रोमा का ये ट्यूमर है ग्रास में आपको क्या नजर आएगा फिर्म वेल सरकम्सक्राइब ओवाइड मैस विद बॉसलेटिड सर्फेस लॉबूलेशन बल्ज अबव तक कट सर्फेस लिट लाइक स्पेसिज होंगी ठीक है वेल सरकम्सक्राइब है ओवाइड है औ और लॉबूलेशन जो होती है वो कट सर्फेस आपको बल जोड करती दिखती है और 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 में हैव म्यूकाइड और फाइब्रॉटिक अपेरेंस कैन भी कैल्सीफाइड कैल्सीफाइड भी हो सकता है मैक्रोसकोपी प्राइड त्यूमर कंसिस्ट और प्रॉलicking एपिथीलियन मेजिन काइमल कंपोनेंट्स ऑपिथीलियल भी होते और उपिथीलियल भी होते हैं मेजिनiatric थाइमल कॉम्पोनेट्स पियोते है जो उसमें जो है वो स्ट्रोमा प्रॉलिफ्रेड किया होगा औराउ और इसमें जो है वो compressed cleft like ducts होती है उसमें तो tubular ducts है ना ducts are lined by luminal epithelial cells and outer myo epithelial cells luminal epithelial cells होंगे और बाहर को myo epithelial cells होंगे luminal epithelial cells may show hyperplasia other changes like atrophic changes or apocrine change or squamous metabolisia can also occur यह भी हम सारी changes देख सकते हैं स्ट्रोमा शोज abundant hyalainization and mixoid changes stromal alterations which can occur are अब क्या कैस में alterations हो सकती है calcifications हो सकती है edipose tissue बन सकता है condroid और osseus metabolisia हो सकता है squamous muscle metabolisia हो सकता है bizarre multi nucleated giant cells आपको नज़र आ सकते है infarction may develop during pregnancy or lactation